देखिए कलास 12 फिजिक्स में कल के इजाम के लिए करेंट इलेक्ट्रिसिटी चेप्टर दो से टॉप 10 MCQ कौशन एंसर को कौशन नमबर एक से देखिए कौशन नमबर एक बिभुआंतर बटे धारा किसके बराबर होता है यानि बिभुआंतर और धारा के अनुपात को क्या कहते हैं एक का सयूतर ओप्शन ए होगा परतिरोत बिभुआंतर बटे धारा यानि बिभुआंतर और धारा के अनुपात को परतिरोत कहते हैं एक का सयूत ए होगा एक का ए आगे देखिए क्वेसर नमबर दो विभुवांतर गुना धारा किसके बराबर होता है विभुवांतर इंटू धारा किसके बराबर होता है दो का सयूतर भी होगा सक्ति विभुवांतर इंटू धारा सक्ति के बराबर होता है दो का सयूतर भी होगा सक्ति य वाली रासी है, ओम के नियम में नियत, कौस्टेंड, इस्थिर, रहने वाली रासी होती है, परतिरोत, तीन का सयूतर A होगा, तीन का सयूतर A परतिरोत, आगे देखिए, कौस्टन नमर चार, मिटर सेतू, मिटर बिरिच, किसके सिधांत पर कारी करता है, चार का सयूतर B होग विट इस्टोन बिरिच के थियोरी पर मिटर बिरिच काम करता है चार का सयोतर बी होगा चार का सयोतर बी आगे देखिए कौस्चन नमबर पांच को देखिए परतिरोधों के कोन से सयोजन में परीनामी परतिरोध कामान बढ़ जाता है इनकरिच कर जाता है पांच का सयोतर बांच का सयोतर बी होगा आगे देखिए question number 6, बंद परिपत में इलक्ट्रोन की गती की दिशा होती है, बिध्यू धारा के बिप्रित होती है, छे का सयूतर option B होगा, छे का B होगा आगे देखिए question number 7, विट इस्टोन बिरिच किसके मापन के लिए परियोग किया जाता है, उत्तर होगा परतिरोत, सही answer होगा C, साथ का सही answer C होगा परतिरोत विट इस्टोन बिरिच परतिरोत के मापन के लिए परियोत किया जाता है साथ का सही उतर option C होगा परतिरोत आगे देखिए question number 8 question number 8 को देखिए जब किसी धात्विक तार को खीचा जाता है तब उसका परतिरोत क्या होता है जब किसी धात्विक तार को खीचते हैं तो उसकी लंबाई बढ़ जाती है जिससे उसका परतिरोत बढ़ जाता है क्योंकि परतिरोत लंबाई का समानुपाती होता है आठ का सही उतर ए होगा परतिरोत बढ़ जाता है जब किसी धात्विक तार को खीचते हैं क्योंकि तार को खीचने से लंबाई बढ़ता है और लंबाई बढ़ने के कारण उसका परतिरोत बढ़ जाता है आठ का सही उतर ए होगा परतिरोत बढ़ जाता है आगे देखिए question number nine, कीर चौप के पर्थम नियम को कहते हैं, कीर चौप के पर्थम नियम को क्या कहते हैं, बिंदु नियम, संधी नियम, धारा नियम, इनमे से सभी, nine का सही उतरोगा option D, इनमे से सभी, कीर चौप के पर्थम नियम को बिंदु नियम, या संधी नियम, या धा तीनों कहते हैं, नाइन का सही उत्र, आपिशन D होगा, नाइन का D, आगे देखिए अंतिम प्रस्न, कौस्टेज, 10, को से नम्र 10 को देखिए, कीर्च वप के दुसरे नियम को लूप नियम, बिभव नियम, बंद परिपत का नियम, तीनों कहते हैं 10 का सही उतर option D होगा किर्चौप के दुसरे नियम को इहाँ पर लुप नियम विभाव नियम बंद परिपत का नियम तीनों कहते हैं 10 का सही उतर option D होगा तो चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए बाइ बाइ थेंक यू